Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बंद Gobi Ka Achar. तो बंद Gobi Ka Achar बनाने के लिए हमने एक बंद गोभी लिया था जो कि 250 ग्राम का था और इसको हमने कट कर लिया है और इसको हमने एक दिन पूरा धूप में सुखा लिया है। देखिए इस टाइप से ये हो गया है, इसका मॉइस्चर जो है वो बिल्कुल सूख चुका है। तो इसको हमने कट करके ऐसे रख लिया है। इस टाइप से हमने देखिए ये कट करके रख लिया है। और ये हमने डेढ़ लहसुन के जवे ले लिए हैं, एक चम्मच हमने यहाँ नमक ले लिया है और छः से सात हमने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च साबुत ली है और एक चम्मच हमने यहाँ राई ले ली है। और ये हमने इसमें जार ले लिया है ग्लास का, इसके अंदर हमें अचार मतलब जो मिक्स करके मसाले इसके अंदर हमें रखना है। चलिए आइए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ये देखिए ये जो हमने मसाले लिए हैं इनको हमें जार के अंदर ट्रांसफ़र करना है और इनको हमें मोटा-मोटा जो है इनको पीस लेना है। तो सारे जो मसाले हैं वो मैं जार के अंदर ट्रांसफ़र कर रही हूँ। नमक भी मुझे इसमें ही डाल देना है और इनको मुझे मोटा-मोटा चला लेना है। ये देखिए जो मसाला था वो मैंने इस इतना ड्राई पीस लिया है और मोटा-मोटा है और मैंने इसको इसके अंदर बिल्कुल पानी नहीं डाला है और सूखा इसको पीसा है। जो लहसुन का मतलब जवे के अंदर जो मॉइस्चर था उस उससे ही ये मसाला गीला हुआ है और हमें ऐसा ही मोटा मसाला पीसना है। और ये हमने बंद गोभी जो लिया था और ये हमने जार ले लिया है, ये हमने कांच का लिया है। हमें कांच का ही जार यूज़ करना चाहिए अचार के लिए। इसके अंदर अचार में जो खटाई होती है तो इस वजह से हमें कांच का ही जार यूज़ करना चाहिए। तो अब हमें जो ये बंद गोभी है इसको हमें इस जार के अंदर ट्रांसफ़र करना है और इसको हमें खूब दबा दबा कर इसके अंदर भरना है ताकि इसके अंदर एयर ना आए। तो हमें इसको इसके अंदर अच्छे से भर लेना है इस टाइप से। देखिए ये देखिए ये देखिए मैंने कैबेज इसके अंदर खूब अच्छे से ठूस ठूस कर इसके अंदर भर लिया है। और इसके अंदर जो है मुझे ये जो मसाला मैंने लिया था इसके ऊपर से मुझे मसाले को ऐसे करके रख देना है। ये देखिए अंदर तक हमें इसे मिक्स नहीं करना है और इसके अंदर एयर नहीं जाए, इस वजह से हमने इसको खूब अच्छे से भर दिया है। ये देखिए मैंने इसके अंदर मसाला रख दिया है। अब हमें इसके इसको जो है टाइट से बंद कर देना है। ये देखिए मैंने इसके ऊपर पूरा मसाला रख दिया है। अब इसको हमें अच्छे से पैक कर देना है और उसका मतलब कैप जो है वो अच्छे से बंद करना है टाइट से, ताकि इसके अंदर एयर नहीं जाए। और अब हमें इसे 20 से 25 दिन तक धूप में रखना है और इसके बाद हमें इसको मतलब खोलना नहीं है और इसमें हमें इसके अंदर नमक से ये रिड्यूस होगा और उसके बाद हमें इसको हिलाना है और इसका मसाला मिक्स कर देना है। और 20 से 25 दिन बाद हमें इसे खोल खोलना नहीं है 20 से 25 दिन तक। उसके बाद हमें इसे खोलना है और इसको धूप में ज़रूर रखना है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.